ओम नमो भगवते वासुदेवाई जै सिरी कृष्ण दोस्तों माताओं बहनाओं धर्म सास्त्रों में बताया गया है कि सत्यनाराइन ब्रत कथा का पाठ करने से अथवा सुनने से ब्यक्ति को हजार यग करने के बराबर पुन्यफल की प्राप्ति होती है सत्यनाराइन भगवान ब्रत कथा में भगवान विशुन के सत्यस्वरूप के बारे में बताया गया है इस ब्रत का पाठ करने एवं सुनने से घर में सुक्सम्रधिका वास होता है और भगवान विशुन की क्रपा हमेशा बनी रहती है आईए सुनते हैं सिरी सत्य नारायन ब्रत कथा आपसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही वीडियो को लाइक करें कमेंट में आप अपने विचार जरूर रखें एक समय की बात है नैम शारेन तीर्थ में सोनिकाद 88,000 रिशियों ने स्री सूत जी से पूछा है प्रभू इस कल युग में बेद विद्यारहित मनुस्यों को प्रभू भक्त किस प्रकार मिल सकती है तथा उनका उद्धार कैसे होगा हे मुनिस्रेष्ट कोई ऐसा तप बताईए जिससे थोड़े समय में ही पुन्य मिले और मनवांचित फल भी मिल जाए इस प्रकार की कथा सुनने की हम इच्छा रखते हैं सर्व सास्त्रों के ग्याता सूत जी बोले हे बैसरों में पूज आप सभी ने प्राणियों के हित की बात पूछी है इसलिए मैं एक ऐसे स्रिष्ट ब्रत को आप लोगों को बताऊंगा जिसे नारद जी ने लक्षमी नारायन जी से पूछा था और लक्षमी पती ने मुनि इसे ध्यान से सुनिए एक समय की बात है योगी राज नारद जी दूसरों के हित की इच्छा के लिए अनेकों लोकों में घूमते हुए मृत्य लोक में आ पहुँचे यहां उन्होंने अनेक योनियों में जन में प्राया सभी मनिस्यों को अपने कर्मों द्वारा अनेकों दुखों से पीडित देखा उनका दुख देख नारद जी सोचने लगे कि कैसा यतन किया जाए जिसके करने से निश्चित रूप से मानों के दुखों का अंत हो जाए इसी विचार पर मनन करते हुए वह बिसुन लोक में गए वहां वह देवों के इस नाराण की इस्तुति करने लगी जिनके हाथों में संख चक्र गदा और पद्म थे गले में वर्माला पहने हुए थे इस्तुत करते हुए नारद जी बोले हे भगवान आप अतियंत सक्ति से संपन्न हैं मन तथा वाणी भी आपको नहीं पा सकती आपका आदि मध्य तथा अंत नहीं है निरुग स्वरूप स्रिष्ट के कारण भात्तों के दुख को दूर करने वाले हैं आपको मेरा नमस्कार है नारद जी की इस्तुत सुन विश्ण भगवान बोले हे मुनि स्रेष्ट आपके मन में क्या बात है आप किस काम के लिए पधारे हैं उसे निसंकोच कहो इस पर नारद मुनि स्रीहरी बोले मृत्य लोक में अनेक योनियों में जन में मनुष्य अपने कर्मों के द्वारा अनेकों दुख से दुखी हो रहे हैं हे नात आप मुझ पर दया रखते हैं तो बताइए कि वो मनुष्य थोड़े प्रयास से ही अपने दुखों से कैसे चुटकारा पा सकते है स्रीहरी बोले हे नारद मनुष्यों की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी बात पूची है जिसके करने से मनुष्य मोह से छूट जाता है वह बात मैं कहता हूँ उसे सुनो स्वर्ग लोक वा मृत्य लोक दोनों में एक दुरलब उत्तम ब्रत है जो पुन्य देने वा आज प्रेम वस होकर मैं उसे तुमसे कहता हूँ स्री सत्य नारण भगवान का यह ब्रत अच्छी तरह बिद बिधान पूर्वक करके मनुष्य तुरंत ही यहां सुख भोग कर मरने पर मोक्ष पाता है स्री हरी के वचन सुन नारण जी बोले की उस ब्रत का फल क्या है और उसका बिधान क्या है यह ब्रत किस ने किया था इस ब्रत को किस दिन करना चाहिए सभी कुछ बिस्तार से बताईए नारण जी की बात सुनकर स्री हरी बोले दुख हुआ सोक को दूर करने वाला यह सभी इस्थानों पर बिज़े दिलाने वाला है मानों को भक्तिवा सुरद्धा के साथ साम को स्री सत्यनारायन की पूजा धर्म परायन होकर ब्रहमणों वा बंधूं के साथ करनी चाहिए भक्ति भाव से ही नैवेद केले का फल घी दूध और गेहूं का आटा सवाया लें गेहूं के इस्थान पर साथी का आटा सक्कर तथा गुड लेकर वा सभी भच्छन योग्य पदार्थों को मिला कर भगवान को भोग लगाएं ब्राहमणों सहित बंधू बांधों को भी भोजन कराएं उसके बाद स्वयम भोजन करें भजन की इरतन के साथ भगवान की भक्त में लीन हो जाएं इस तरह से सत्यनाराण भगवान का यह ब्रत करने पर मनुष्य की सारी इच्छाएं निश्चित रूप से पूरी होती हैं इस कलिकाल अर्थात कलियुग में मृत्य लोक में मुक्ष का यही एक सरल उपाय बताया गया है सुत जी बोले हे रिशियों जिसने पहले समय में इस ब्रत को किया था उसका इतिहास कहता हूँ, ध्यान से सुनो, सुंदर कासी पुरी नगरी में एक अतियंत निर्धन ब्रहमण रहता था, भूप प्यास से परेसानवा धर्ती पर घूनता रहता था, ब्रहमणों से प्रेम से प्रेम करने वाले भागवान में एक दिन ब्रहमण का वेस धारण कर हे विप्र, नित्य दुखी होकर तुम प्रितवी पर क्यों घूमते हो। दीन ब्रहमर बोला, मैं निर्धन ब्रहमर हूँ, भिख्छा के लिए धर्थी पर घूमता हूँ। हे भगवान, यदि आप इसका कोई उपाय जानते हो तो बताईए। ब्रद ब्रहमर कहता है कि सत्यनाराण भगवान मनो वांचित खल देने वाले हैं इसलिए तुम उनका पूजन करो इसे करने से मनुस्य सभी दुखों से मुक्त हो जाता है ब्रद ब्रहमर बनकर आये सत्यनाराण भगवान उसे निर्धन ब्रहमर को ब्रत का सारा विधान बता कर अंतर ध्यान हो गए ब्रहमर मन ही मन सोचने लगा कि जिस ब्रत को ब्रद ब्रहमर करने को कह गया है मैं उसे जरूर करूँगा यह निश्चय करने के बाद उसे रात में नींद नहीं आई वह सबेरे उठकर सत्यनारायन भगवान के ब्रत का निश्चय कर भिख्चा के लिए चला गया उस दिन निर्धन ब्राहमण को भिख्चा में बहुत धन मिला जिससे उसने बंद बांधों के साथ मिलकर स्री सत्यनारायन भगवान का ब्रत संपन किया भगवान सत्यनारायन का ब्रत संपन करने के बाद वह निर्धन ब्राहमण सभी दुखों से छूट गया और अनेक प्रकार की संपतियों से युक्त हो गया उसी समय से यह ब्रामर हर माह इस ब्रत को करने लगा इस तरह से सत्य नारायन भगवान के ब्रत को जो मनुष्च से करेगा वह सभी प्रकार के पापों से छूट कर मुख्च को प्राप्त होगा जो मनुष्च से इस ब्रत को करेगा वह भी सभी दुखों से मुक्त हो जाएगा सूत जी बोले कि इस तरह से नार्द जी ने नारायन जी का कहा हुआ स्री सत्य नारायन ब्रत को मैंने तुमसे कहा हे विप्रों मैं अब क्या कहूँ रिसी बोले हे मुनिवर संसार में उस विप्र से सुनकर और किस किस ने इस ब्रत को किया हम सब इस बात को सुनना चाहते हैं इसके लिए हमारे मन में स्रद्धा का भाव है सूत जी बोले है मुनियों जिस जिस ने इस ब्रत को किया है वे सब सुनो एक समय वही भी प्रधनवा अईसुर्य के अनुशार अपने बंद बांधों के साथ इस ब्रत को करने के लिए तयार हुआ उसी समय एक लकडी बेचने वाला बुढ़ा आदमी आया और लकडियां बाहर रखकर अंदर ब्रहमर के घर में गया प्यास से दुखी वहा लकड हारा उनको ब्रत करते देख विप्र को नमसकार कर पूछने लगा कि आप यह क्या कर रहे हैं तो उन्होंने बताया कि ब्रत कर रहा हूं तखा इसे करने से क्या फल मिलेगा क्रपया मुझे भी बताईए अमर ने कहा कि सब मनो कामनाओं को पूरा करने वाला यह सत्यनारान भगवान का ब्रत है इनकी क्रपा से ही मेरे घर में धन धान आद की ब्रत हुई है बिप्र से सत्यनारान ब्रत के बारे में जानकर लकड हारा बहुत प्रसंन हुआ चरना मरत लेकर वह प्रशाद खाने के बाद अपने घर गया लकड हारे ने अपने मन में संकल्प किया कि आज लकडी बेचने से जो धन मिलेगा उसी से सिरी सक्त नारान भगवान का ब्रत करूंगा मन में बिचार लेकर बुढ़ा आदमी सिर पर लकडियां रख उस नगर में बेचने गया जहां धनी लोग रहते थे उस नगर में उसे अप लकडियों का दाम पहले से चार गुना अधिक मिला बुढ़ा प्रसनता के साथ दाम लेकर केले सक्कर घी दूद दही और गेहों का आटा ले और सत्त नारान भगवान के ब्रत की अन्य सामग्रियां लेकर अपने घर गया वहां उसने अपने बंद बांधों को बुला कर बिद बिधान से सक्त नारान भगवान का पूजन और ब्रत किया इस ब्रत के प्रभाव से वह बुढ़ा लकड़ा धन पुत्र आद से युक्त होकर संसार के समस्त सुक भोग अंत काल में बैकुंठ धाम चला गया स्री सत्य नारान भगवान की जय सत्य नारान भगवान की ब्रत कथा का तीसरा अध्याय सूत जी बोले हे स्रेष्ट मुनियों अब आगे की कथा कहता हूँ पहले समय में उलका मुख नाम का एक बुध्मान राजा था वह सक्त वक्ता और जितेंद्रिय था प्रत दिन देव इस्थानों पर जाता और निर्धनों को धन दे कर उनके कष्ट दूर करता था उसकी पतनी कमल के समान मुख हुआ ली तथा सती साध्वी थी भद्र सीला नदी के तट पर उन दोनों ने स्री सत्यनाराण भगवान का ब्रत किया उसी समय साधु नाम का एक वै से आया उसके पास ब्यापार करने के लिए बहुत सा धन भी था राजा को ब्रत करते देखकर वह विनय के साथ पूछने लगा हे राजन भाक्ति भाव से पूर्ण होकर आप यह क्या कर रहे हैं मैं सुनने के इच्छा रगता हूँ तो आप मुझे बताईए राजा बोला हे साधू अपने बंद बांधों के साथ पुत्रादी की प्राप्ति के लिए एक महा सक्तिमान स्री सत्यनाराण भगवान का ब्रत वा पूजन कर रहा हैं राजा के वचन सुन साधू आदर से बोला हे राजन मुझे इस ब्रत का सारा विधान कही आपके कथना नुसार मैं भी इस ब्रत को करूँगा मेरी भी संतान नहीं है और इस ब्रत को करने से निश्चित रूप से मुझे संतान की प्राप्ति होगी राजा से ब्रत का सारा विधान सुन ब्यापार से निवत हो वह अपने घर गया साधु वैस से ने अपनी पत्नी को संतान देने वाले इस ब्रत का वर्णन कह सुनाया और कहा कि जब मेरी संतान होगी तब मैं इस ब्रत को करूँगा सादु ने इस तरह के वचन अपनी पतनी लीलावती से कहे एक दिन लीलावती पती के साथ आनंदिधो संसारिक धर्म में प्रवत होकर सत्यनारान भगवान की कृपा से गर्भवती हो गई दसमे महिने में उसके गर्भ से एक सुन्दर कन्या ने जन्म लिया दिनों दिन वह पढ़ने लगी जैसे की सुक्टल पक्ष का चंद्रमा बढ़ता है माता पिता ने अपनी कन्या का नाम कलावती रखा एक दिन लीलावती ने मीठे सब्दों में अपने पती को याद दिलाया कि आपने सत्यनाराण भगवान के जिस ब्रत को करने का संकल्प किया था उसे करने का समय आ गया है आप इस ब्रत को करिए साधु बोला कि हे प्रिये इस ब्रत को मैं उसके बिबाह पर करूँगा इस प्रकार अपनी पत्नी को आश्वासंदे करवा नगर को चला गया कलावती पिता के साथ घर में ब्रत्ध को प्राप्त हो गई साधुने एक बार नगर में अपनी कन्या को सकھیयों के साथ देखा तो तुरंत ही दूत को बुलाया और कहा कि मेरी कन्या के योगए वर देख कर आओ साधु की बात सुनकर दूत कंचन नगर में पहुँचा बुला कर अपनी पुत्री का विवाह कर दिया लेकिन दुर्भागी की बात ये कि साधु ने अभी भी सत्य नारान भगवान का बरत्ल नहीं किया इस पर स्री भगवान क्रोधित हो गए और स्राप दिया की साधु को अत्यधिक दुख मिले अपने कारे में कुसल साधु बनिया जमाई को लेकर समुद्र के पास इस्थित होकर रतना सारपुर नगर में गया वहां जाकर दामाद ससुर दोनों मिलकर चंद्रकेतु राजा के नगर में ब्यापार करने लगी एक दिन भागवान सत्य नराण की माया से एक चो पुर राजा का धन चुरा कर भाग रहा था उसने राजा के सिपाहियों को अपना पीछा करते देख चुराया हुआ धन वहां रख दिया जहां साधु अपने जमाई के साथ ठहरा हुआ था राजा के सिपाहियों ने साध वैसे के बास जाकर धन पड़ा देखा तो वह ससुर जमाई दोनों को बांध कर प्रसन्नता से राजा के पास ले गए और कहा कि उन दोनों चोरों को हम पकड़ लाएं आप आगे की कारवाई की आग्या दें राजा की आग्या से उन दोनों को कथिं कारावास में डाल दिया गया और उनका सारा धन भी उनसे छीन लिया गया ते श्री सत्त नाराण भगवान से स्राप से साध की पतनी भी बहुत दुखी हुई घर में जो धम रखा था उसे चोर चुरा ले गए सारीरिक तथा मानसिक पीड़ावा भूप प्यास से अति दुखी हो अन्न की चिंता में कलावती ब्रहमण के घर गई वहां उसने स्री सत्त नाराण भगवान का ब्रत होते देखा फिर कथा भी सुनी वह प्रसाद ग्रहाण कर वह रात को घर वापिस आई माता के कलावती से पूछा माता ने कलावती से पूछा कि हे पुत्री अब तक तुम कहां थी तेरे मन में क्या है कलावती ने अपनी माता से कहा हे माता मैंने एक ब्रहमण के घर में स्री सत्त नाराण भगवान का ब्रत देखा है कन्य के वचन सुन लीलावती भगवान के पूजन की तैयारी क गर आ जाएं। साथ ही यह भी प्रार्चना की कि हम सब का अपराध छमा करें। स्री सक्त नारायन भगवान इस ब्रत से संतुष्ट हो गए। और राजा चंद्रकेत को सपने में दर्सन दे कर कहा कि हे राजन तुम उन दोनों वैस्यों को छोड़ दू और तुमने उनका जो धन लिया है उसे वापस कर दू अगर ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हारा धन राजजिवा संतान सभी को नश्ट कर दूँगा। राजा को यह सब कहकर वहां अंताध्यान हो गए। प्राता काल सभा में राजा ने अपना सपना सुनाया फिर बोले कि वडिक पुत्रों को कैद से मुक्त कर सभा में लाओ। दोनों ने आते ही राजा को प्रणाम किया। राजा मीठी वाणी में बोला हे महानुभाव। भागिवस ऐसा कठिन दुख तुम्हें प्राप्त हुआ है। लेकिन अब तुम्हें कोई भय नहीं है। ऐसा कहकर राजा उन दोनों को नए वस्त्रा भूसन भी पहनाए। और जितना धन उनका लिया था उससे दो गुना धन वापिस कर दिया। दोनों वैसे अपने घर को चल दिये। स्री सत्य नाराण ब्रत कठा का तीसरा अध्याय संपूर। बोली स्री सत्य नाराण भगवान की जय। सत्य नाराण भगवान की ब्रत कठा का चौथा अध्याय। सूत जी बोले वैस ने मंगलाचार कर अपनी यात्रा आरंब की और अपने नगर की ओर चल दिये उनके थोड़ी दूर जाने पर एक दंडी वेस धारी स्री सत्य नारायन ने उनसे पूछा हे साधू तेरी नाव में क्या है विवाडी वडिक हस्ता हुआ बोला हे दंडी आप क्यों पूछते हो क्या धन लेने की इच्छा है मेरी नाव में तो बेल वपत्ते भरे हुई है वैस के कठोर वचन सुन भगवान बोले तुम्हारा वचन सत्ते हो दंडी ऐसे वचन कहकर वहां से दूर चले गए कुछ दूर जाकर समुद्र के किनारे पर बैठ लए दंडी के जाने के बाद साध वैसने नित क्रिया के पस्चात नाव को उची उठते देखकर अचंभा माना और नाव में बेल पत्ते आद देख हुआ मुर्चित होकर जमीन पर गिर पड़ा मुर्चा खुलने पर वह अतियंत सोक में डूब गया तब उसका दामाद बोला कि आप सोक ना मनाएं यह दंडी का साफ है इसलिए हमें उनकी सरण में जाना चाहिए तब ही हमारी मनो कामना पूरी होगी दामाद की बात सुनकर वह दंडी के पास पहुँचा और अतियंत भगतिभाव नमस्कार करके बोला मैंने हे वणिक पुत्र मेरी आज्या से बार बार तुम्हें दुख प्राप्त हुआ है तु मेरी पूजा से बिमुख हुआ सादु बोला हे भगवान आपकी माया से ब्रंभा आदि देव तब ही आपके रूप को नहीं जानते तब मैं अज्यानी कैसे जान सकता हूँ आप प्रस सुनकर भगवान प्रसन हो गए और उसकी इच्छा नुसार वरदान देकर अंत्ह ध्यान हो गए ससुर जमाई जब नाव पर आये तो नाव धन से भरी हुई थी फिर वहीं अपने अन्य साथियों के साथ सत्य नारायन भगवान का पूजन कर अपने नगर को चल दी जब सामात सहित नगर के निकट आ गए हैं दूत की बात सुनसादु की पतनी लीलावती ने बड़े हर्श के साथ सत्य नारायन भगवान का पूजन कर अपनी पुत्री कलावती से कहा मैं अपने पती के दर्सन को जाती हुई तू कहरे पूर कर सीग्र आ जा माता के ऐसे वचन से प्रसाद छोण अपने पती के पास चली गई प्रसाद की अवग्या के कारण स्री सत्य नारायन भगवान रुष्ट हो गए और नाव सहित उसके पती को पानी में डूबो दिया कलावती अपने पती को वहां ना पाकर रोती हुई जमीन पर गिर पड़ी नौका को डूब स्री सत्य नारायन भगवान प्रसन हो गए और आकास वाणी हुई ये साधू तेरी कन्या मेरे प्रसाद को छोण कर आई है इसलिए उसका पती अद्रस से हो गया है यदि वहा घर जाकर प्रसाद खाकर लोटती है तो इसे इसका पती अवस्य मिलेगा ऐसी आकास वाणी सुन कलावती घर पहुँचकर प्रसाद खाती है और फिर आकर अपने पती के दर्सन करती है उसके बाद साधू अपने बंधु बांधों सहित स्री सत्य नारायन भगवान का बिद बिधान से पूजन करता है इस लोक का सुक भोग वहां अंत में स्वर्ग को जाता है स्री सत्य नारायन भगवान की जय सत्य नारायन भगवान भगवान की जय सत्य नारायन भगवान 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 का पांचवा अध्याय सूत जी बोले हे रिशियों मैं और भी एक कथा सुनाता हूं उसे भी ध्यान पूरबक सुनों प्रजा पालन में लीन दुंग आज नाम का एक राजा था उसने भी भागवान का प्रसाद त्याग कर बहुत ही दुख सान किया एक बार वन में जाकर वन ने पसुओं को मार कर वहां बढ़ के पेड़ के नीचे आया वहां उसने ग्वालों को भक्ति भाव से अपने बंधों सहित सत्यनारण भागवान का प पूजा इस्थान में नहीं गया और नाही उसने भगवान को नमस्कार किया ग्वालों में राजा को प्रसाद दिया लेकिन उसने वह प्रसाद नहीं खाया और प्रसाद को वहीं छोड़ वह अपने नगर को चला गया जब वह नगर में पहुँचा तो वहां सब कुछ तहस नहस हुआ पाया वह सीग्र समझ गया कि यह सब भगवान नहीं किया है वह दुबारा ग्वालों के पास पहुचा और विद पूर्वत पूजा करके प्रसाद खाया तो सिरी सत्य नारान भगवान की क्रपा से सब कुछ पहले जैसा हो गया धीर्ग काल तक सुख भोगने के बाद मरनो परांत उसे स्वर्ग लोग की प्राप्ति हुई जो मनुस्य इस परम दुरलब प्रत को करेगा तो भगवान सक्ते नारान की अनुकमपा से उसे धन धाने की प्राप्ति होगी निर्धन धनी हो जाता है और भाय मुक्त हो जीवन जीता है संतान हीन मनुस्य को संतान का सुख मिलता है और सारे मनुरत पूर होने पर मानो अंत्काल में बैकुंट को जाता है सूत जी बोले जिन्हों ने पहले इस ब्रत को किया अब उनके दूसरे जन्म की कथा कहता हूँ ब्रद्ध सतानंद प्रहमर ने सुधामा का जन्म लेकर मोक्ष की प्राप्त की लकड हारे ने अगले जन्म में निसाध बनकर मोक्ष प्राप्त किया उलका मुखनाम का राजा दसरत होकर बैकुंट को गए साधुनाम के वैस ने मोरत ध्वज बनकर अपने पुत्र को आरे से चीर कर मोक्ष पाया महराज तुंग ध्वज ने स्वयंभू होकर भगवान में अभियुक्त हो कर्म कर मोक्ष को पाया सिरी सत्य नाराण ब्रत कथा का पाँचवा अध्याय संपून बोलिये सिरी सत्य नाराण भगवान की जय तो दोस्तों मित्रों माताओं बहनों यह थी सत्य नाराण भगवान की ब्रत कथा आसा करता हूँ आपको पसंद जरूर आई होगी आपसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक करें कमेंट में जरूर बताएं आपको यह कथा कैसी लगी इसी के साथ बिदा लेते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जय सिरीक्रिष्ण